नमस्कार and welcome to my YouTube channel English For All. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग ग्यारह से चैप्टर नंबर टू। जी, वर्ग ग्यारह से चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है Nalanda:Ancient Seat of Learning। बच्चों, एंशिएंट सीट का मतलब होता है प्राचीन केंद्र और लर्निंग का मतलब होता है ज्ञान या शिक्षा, अर्थात शिक्षा का प्राचीन केंद्र नालंदा, ये पाठ का नाम है जिसको लिखा है भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। तो आइए इसकी शुरुआत करते हैं। Rajendra Prasad was born in 1884 and died in 1962। बच्चों, राजेंद्र बाबू का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था और उनकी मृत्यु उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। बॉर्न इन जीरादेई, इनका जन्म जीरादेई में हुआ था बच्चों, सीवान जिले में है। Bihar was the first president of the Republic of India. Rajendra Babu जिनका जन्म बिहार के सीवान जिले के जीरादेई नामक स्थान पे हुआ था, was the first president of the Republic of India, गणतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। एज प्रेसिडेंट मतलब राष्ट्रपति के रूप में, he had moderating influence. Moderating influence का मतलब होता है मध्यम प्रभाव, मतलब न बहुत अधिक और न बहुत कम, न ही बहुत अतिवादी और न ही बहुत निकृष्ट। कहने का अर्थ है कि राष्ट्रपति के रूप में he had moderating influence on the political thinking of the period, अर्थात राजेंद्र बाबू का उस अवधि की राजनीतिक सोच पर मध्यम प्रभाव था। He also shared Gandhi ji great vision. बच्चों, ग्रेट विजन का मतलब होता है बड़ा सपना। ग्रेट विजन का मतलब हुआ बड़ा सपना, यानी गांधी जी का एक बड़ा सपना था। क्या था? The making of a new man in society, समाज में एक नए व्यक्ति का निर्माण। यह गांधी जी का एक विजन था और राजेंद्र बाबू भी इस विजन को शेयर करते थे। मतलब राजेंद्र बाबू का भी यही सपना था, गांधी जी का भी यही सपना था। और सपना क्या था? The making of a new man in society, समाज में एक नए व्यक्ति का निर्माण। A living embodiment of plain living and high thinking, इसको याद रखिएगा। ए लिविंग एम्बॉडीमेंट, एक जीता जागता उदाहरण, ऑफ प्लेन लिविंग, सरल जीवन, एंड हाई थिंकिंग, उच्च विचार। बच्चों, राजेंद्र बाबू सादा जीवन और उच्च विचार के एक लिविंग एम्बॉडीमेंट थे, जीता जागता उदाहरण थे। Doctor Prasad was a statesman. बच्चों, राजेंद्र बाबू जो थे भारत के प्रथम राष्ट्रपति, वाज ए स्टेट्समैन, एक कुशल राजनेता थे, ए स्कॉलर, विद्वान थे, हिस्टोरियन, इतिहासविद थे, एजुकेशनिस्ट, शिक्षाविद थे, लॉफ्टी आइडियलिस्ट, बहुत उच्च किस्म के आदर्शवादी थे, सोशल रिफॉर्मर, समाज सुधारक थे, एंड एबव ऑल, और इन सबसे बढ़ कर के ग्रेट कंस्ट्रक्टिव थिंकर, एक बहुत ही सृजनात्मक सोच वाले व्यक्ति थे। बच्चों, इतनी प्रतिभाएं राजेंद्र बाबू में कूट कूट करके भरी थीं।
The speech Nalanda:Ancient Seat of Learning taken from speeches of President Rajendra Prasad volume 1। बच्चों यह जो पढ़ने जा रहे हैं ना, यह एक स्पीच है, यह एक भाषण है जिसका नाम है नाल प्राचीन शिक्षा का केंद्र नालंदा। और यह भाषण जो है ना राजेंद्र बाबू के भाषणों की वॉल्यूम एक, खंड एक से लिया गया है। Was delivered by doctor Rajendra Prasad, यह भाषण राजेंद्र प्रसाद के द्वारा दिया गया था at the foundation, at the foundation stone laying ceremony. बच्चों फाउंडेशन स्टोन लेइंग सेरेमनी का अर्थ होता है शिलान्यास समारोह of Magadh research institute Nalanda on November 20, 1951। यह भाषण बच्चों 20 नवंबर 1951 को मगध रिसर्च इंस्टीट्यूट नालंदा के शिलान्यास समारोह के द्वारा के दौरान राजेंद्र बाबू के द्वारा दिया गया था। इन दिस स्पीच, इस भाषण में डॉक्टर प्रसाद इनंसिएट्स, इनंसिएट्स का मतलब होता है विचार व्यक्त करना, द पास्ट ग्लोरी का मतलब होता है अतीत के गौरव ऑफ द नालंदा यूनिवर्सिटी। बच्चों इस भाषण में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नालंदा विश्वविद्यालय के अतीत के गौरव का बखान करते हैं and pleads for its revival, और इसके पुनरुद्धार की याचना करते हैं और इसके पुनरुद्धार की वकालत करते हैं। प्लीड का मतलब याचना करना या वकालत करना होता है और रिवाइवल का मतलब होता है पुनरुद्धार। यानी नालंदा विश्वविद्यालय के अतीत की महिमा का गान करते हैं और इसके पुनरुद्धार की कामना करते हैं, की याचना करते हैं। आगे लिखा हुआ हिज इम्फेसिस, बच्चों जो इम्फेसिस देख रहे हैं ना, इम्फेसिस का मतलब होता है जोर। His emphasis on the perfectly harmonious relationship, perfectly harmonious relationship का मतलब होता है पूरी तरह से सामंजस्यपूर्ण संबंध between the guru and the shishya for imparting and receiving of knowledge. Impart knowledge का मतलब होता है ज्ञान देना और रिसीव नॉलेज का मतलब होता है ज्ञान पाना। Is of particular interest today, यानी कहने का मतलब है कि हिज इम्फेसिस, यानी राजेंद्र बाबू जो थे ना, ज्ञान प्रदान करने, ज्ञान प्रदान करने और ज्ञान प्राप्त करने के लिए गुरु और शिष्य के बीच पूरी तरह से सामंजस्यपूर्ण संबंध पर उनका जोर था और वह जोर आज भी, आ, प्रासंगिक है। कहने का अर्थ है कि his emphasis on the perfectly harmonious relationship between the guru and the shishya, यानी राजेंद्र बाबू जोर देते थे कि शिक्षक और शिक्षार्थी के बीच, शिक्षक और शिक्षार्थी के बीच सामंजस्यपूर्ण संबंध होना चाहिए for imparting and receiving of knowledge, ज्ञान लेने और ज्ञान देने के लिए गुरु और शिष्य के बीच सामंजस्यपूर्ण संबंध होना चाहिए। इस पे राजेंद्र बाबू का बड़ा ही जोर था और यह जोर आज भी प्रासंगिक है। तो आइए बच्चों अब इस पाठ की शुरुआत करते हैं Nalanda:Ancient Seat of Learning। देखिए राजेंद्र बाबू क्या कहते हैं, we have gathered here, gather का मतलब इकट्ठा होना, जमा होना, कलेक्ट होना। We have gathered here in Nalanda, आज हम लोग यहाँ नालंदा में इकट्ठा हुए हैं, आज हम लोग नालंदा में जमा हुए हैं। The renowned ancient university town, renowned का मतलब होता है प्रख्यात, मशहूर। The renowned ancient university town यानी प्रख्यात, मशहूर प्राचीन विश्वविद्यालय के शहर नालंदा में आज हम सब लोग इकट्ठा हुए हैं। With the noble aim, noble aim का मतलब होता है पुनीत लक्ष्य या पुनीत उद्देश्य, और रिवाइविंग का मतलब होता है पुनर्जीवित करना। एंशिएंट ग्लोरी, प्राचीन गौरव of Nalanda in the world of knowledge. Rajendra Babu कहते हैं कि आज हम सब लोग यहाँ प्राचीन विश्वविद्यालय के शहर नालंदा में इकट्ठे हुए हैं विद द नोबेल एम, एक महान, एक पुनीत लक्ष्य के साथ, of reviving the ancient glory of Nalanda in the world of knowledge, यानी ज्ञान की दुनिया में नालंदा के प्राचीन गौरव को फिर से पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से आज विख्यात विश्वविद्यालय के शहर नालंदा में हम सब लोग इकट्ठा हुए हैं। It is with this object in view, object का मतलब उद्देश्य होता है, इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए the government of this state, इस राज्य की सरकार ने, the government of this state का मतलब होता है इस राज्य की सरकार ने, हैज डिसाइडेड, इस राज्य की सरकार ने फैसला किया है टू इस्टेब्लिश, इस्टेब्लिश का मतलब होता है स्थापित करना, to establish the Magadh research institute for the study of Pali and Prakrit and research in Buddhist literature and philosophy. बच्चों रिसर्च का मतलब होता है शोध, खोज, इस्टेब्लिश का मतलब होता है स्थापित करना, लिटरेचर का मतलब साहित्य और फिलॉसफी का मतलब होता है दर्शन। यानी इसी उद्देश्य के साथ बिहार सरकार ने हैज डिसाइडेड, फैसला किया है कि मगध रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना की जाए फॉर द स्टडी, यानी अध्ययन के लिए, पाली और प्राकृत भाषाओं के अध्ययन and research in Buddhist literature and philosophy, और बौद्ध साहित्य और बौद्ध दर्शन में शोध और खोज के लिए और पाली और प्राकृत भाषाओं के अध्ययन के लिए बिहार सरकार ने मगध रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना करने का फैसला लिया है। आइए बच्चों <clears throat> पैराग्राफ नंबर दो देखते हैं। लिखा हुआ है कि Nalanda is the symbol, symbol का बच्चों मतलब होता है प्रतीक। Nalanda is the symbol of the most glorious period of our history. Glorious का मतलब होता है बच्चों गौरवशाली, यानी नालंदा हमारे इतिहास के सबसे गौरवशाली काल का प्रतीक है। Not only did the quest, quest का मतलब होता है खोज, not only did the quest for knowledge blossom here into its finest shape but also because it bound together. Bound together का मतलब होता है बच्चों एक साथ जोड़ना। एट द टाइम, उस समय, द वेरियस पार्ट्स, विभिन्न हिस्सों, ऑफ एशिया, एशिया के विभिन्न हिस्सों को, with the links of knowledge, ज्ञान की सूत्र से। कहने का मतलब है कि नालंदा नालंदा जो है ना इज़ द सिंबल या प्रतीक है of the most glorious period of our history, हमारे इतिहास के सब, सब, सबसे गौरवशाली काल का प्रतीक है। फॉर नॉट ओनली, इसलिए कि quest for knowledge blossom here, कि नालंदा में ही सर्वोत्तम किस्म के ज्ञान का, का खोज हुआ, और बट अल्सो बल्कि इसलिए भी it bound together at the time the various parts of Asia, बल्कि इसलिए भी कि नालंदा ने उस समय एशिया के वेरियस पार्ट्स को, विभिन्न हिस्सों को क्या किया, बाउंड टुगेदर, एक साथ जोड़ा, विथ लिंक्स ऑफ नॉलेज, ज्ञान के सूत्र से, ज्ञान के धागे से नालंदा ने एशिया के विभिन्न हिस्सों को जोड़ करके एक किया। There are no national and racial distinctions in the realm of knowledge and this was true of Nalanda. बच्चों, नेशनल का मतलब होता है राष्ट्रीय, रेशियल डिस्टिंक्शंस का मतलब होता है नस्लीय भेद, रेशियल डिस्टिंक्शंस का मतलब होता है नस्लीय भेद, और रिल्म का मतलब होता है फील्ड, जिसको आप क्षेत्र बोलते हैं। तो कह रहा है कि there are no national and racial distinctions in the realm of knowledge, मतलब ज्ञान के क्षेत्र में कोई राष्ट्रीय और कोई नस्लीय भेद नहीं होता है। बच्चों, ज्ञान लेने और देने में कोई भेद नहीं होता है। तो राजेंद्र बाबू कहते हैं कि there are no national and racial distinctions in the realm of knowledge, यानी ज्ञान के लेन देन पर कोई राष्ट्रीय और कोई नस्लीय भेदभाव नहीं होता है। And this was true of Nalanda, और नालंदा के बारे में भी यही सच था। मतलब नालंदा जो प्राचीन शिक्षा का केंद्र था, यहाँ पर ज्ञान के लेने और ज्ञान के देने पर किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध और कोई भेदभाव नहीं था। द मैसेज ऑफ नालंदा, यानी नालंदा ने जो ज्ञान का संदेश दिया, was heard across the mountains and oceans, पहाड़ों, पहाड़ों पे भी नालंदा ने जो ज्ञान का संदेश दिया उस संदेश को सुना गया पहाड़ों के बीच भी, एंड, एंड ओशंस, महासागरों में भी, of the Asian mainland, Asia महादेश के मेनलैंड को कहिए या ओशंस को कहिए या माउंटेन्स के कहिए, हर जगह नालंदा के ज्ञान का संदेश फैला। फॉर नियरली सिक्स सेंचुरीज, और लगभग 600 वर्षों तक, और लगभग 600 वर्षों तक it continue to be the centre of Asian consciousness. Asian consciousness का मतलब होता है, कॉन्शसनेस का मतलब होता है चेतना। और 600 वर्षों तक बच्चों नालंदा जो था ना, वह एशियन ज्ञान का, एशियन चेतना का केंद्र रहा 600 वर्षों तक। The history of Nalanda dates back to the age, age का मतलब युग होता है, of Lord Buddha and Lord Mahavira. यानी बच्चों नालंदा का इतिहास भगवान बुद्ध और भगवान महावीर के युग का है। <clears throat> अकॉर्डिंग टू आगे लिखा है बच्चों, अकॉर्डिंग टू जैन रिकॉर्ड्स, बच्चों जैन रिकॉर्ड्स के मुताबिक Lord Mahavir met Acharya Mankhila at Nalanda. बच्चों जैन रिकॉर्ड्स के मुताबिक लॉर्ड महावीर मतलब भगवान महावीर जो थे ना, नालंदा में आचार्य मानखिला से मिले थे। Lord Mahavira is said to have lived, कहा जाता है कि भगवान महावीर भी रहे हैं here for 14 years, कि 14 वर्षों तक भगवान महावीर भी नालंदा में रहे हैं। अकॉर्डिंग टू द सूत्र कृतंगा, जो सूत्र कृतंग है ना बच्चों, यह एक जैन श्वेतांबर रिकॉर्ड है। अकॉर्डिंग टू सूत्र कृतंगा, सूत्र कृतंगा के मुताबिक Lepa a rich citizen of Nalanda, Nalanda के एक धनी नागरिक थे जिनका नाम था Lepa, welcomed Lord Buddha with his entire wealth and possessions. बच्चों कहा जाता है, सॉरी, सूत्र कृतंगा के मुताबिक नालंदा के एक बहुत ही अमीर व्यक्ति थे जिनका नाम था लेपा, वेलकम्ड बुद्ध, उन्होंने भगवान बुद्ध का नालंदा में स्वागत किया, विथ his entire wealth, अपनी संपूर्ण संपत्ति, एंड पोजेशंस का मतलब होता है जायदाद, एंड बिकेम his disciple, और डिसाइपल का मतलब होता है शिष्य। कहा जाता है कि नालंदा के एक अमीर सिटीजन थे, नागरिक थे, व्यक्ति थे जिनका नाम था लेपा, उन्होंने नालंदा में भगवान बुद्ध का स्वागत अपनी संपूर्ण संपत्ति और संपूर्ण जायदाद के साथ, मतलब उसको दान में करते हुए भगवान बुद्ध का स्वागत किए, एंड बिकेम his disciple, और वे भगवान बुद्ध के डिसाइपल बन गए, शिष्य बन गए, चेला बन गए। <clears throat> According to Lama Taranath the learned historian of Tibet, बच्चों तिब्बत के ये विद्वान इतिहासविद हैं जिनका नाम है लामा तारानाथ। क्या नाम है? लामा तारानाथ। ये इतिहास के लर्नड हिस्टोरियन है, ये सॉरी, ये तिब्बत के लर्नड यानी विद्वान इतिहासविद हैं। उनके अनुसार Nalanda was the birth place of Sariputra. Nalanda जो था ना, सारिपुत्र की जन्मस्थली भी था। सारिपुत्र बच्चों भगवान बुद्ध के दो महत्वपूर्ण शिष्यों में से, दो प्रारंभिक शिष्यों में से एक थे। तो तारानाथ कहते हैं कि Nalanda was the birth place of Sariputra, यानी सारिपुत्र का जन्म नालंदा में ही हुआ था। हुज समाधि, और उनकी समाधि जो बनी थी किसकी? सारिपुत्रा की, survived till the reign of emperor Ashoka. और रेन का मतलब होता है शासन काल, और सर्वाइव का मतलब होता है उसी हालात में रहना। यानी नालंदा जो सारिपुत्र का जन्म स्थली था ना, तो नालंदा में ही उनकी समाधि भी बनी थी, और सम्राट अशोक के शासन काल तक वह समाधि वहीं पे थी। हु इनलार्ज इट, और बच्चों अशोका ने, सम्राट अशोक ने एनलार्ज कर दिया, उस समाधि को और बड़ा बना दिया, by installing a temple around it, उस समाधि के चारों ओर एक मंदिर बना करके उस समाधि का और विस्तार कर दिया। किसने? सम्राट अशोक ने।
आइए बच्चों पैराग्राफ नंबर तीन देखते हैं। लिखा है कि दो ट्रेडिशन, दो का मतलब होता है यद्यपि, ट्रेडिशन का मतलब होता है परंपरा। दो ट्रेडिशन एसोसिएट्स नालंदा, यद्यपि परंपरा जो है ना एसोसिएट्स करती है, जोड़ती है नालंदा को with Lord Buddha and Emperor Ashoka. बच्चों यद्यपि परंपरा जो है ना नालंदा को भगवान बुद्ध और सम्राट अशोक से भी जोड़ती है, yet it emerged as a flourishing university. Flourishing university का मतलब होता है बच्चों समृद्ध विश्वविद्यालय, और इमर्ज का मतलब होता है उभरा, some time in the Gupta age. लेकिन बच्चों एक समृद्ध विश्वविद्यालय के रूप में नालंदा का उभार गुप्त काल में हुआ था, गुप्त काल में हुआ था। तारानाथ मेंटेन्स, बच्चों जो तारानाथ मेंटेन्स मतलब तारानाथ का मानना है। तारानाथ कौन थे पता है ना, ये तिब्बत के लर्न्ड हिस्टोरियन थे बच्चों, विद्वान इतिहासविद थे। तारानाथ मेंटेन्स, तारानाथ का मानना है that both Bhikshu Nagarjuna and Arya Deva were associated with Nalanda University. बच्चों तारानाथ का मानना है कि दोनों भिक्षु नागार्जुन और आर्यदेव भी नालंदा विश्वविद्यालय से जुड़े थे। एंड सेज फर्दर, और फर्दर का मतलब होता है आगे, और तारानाथ आगे कहते हैं that Acharya Dingang visited Nalanda, कि आचार्य दिनगैंग भी नालंदा आए हुए थे, and had a scholarly discussion, और विद्वत परिचर्चा भी लोगों से किए हुए थे, ये तारानाथ का मानना है। In the fourth century AD, बच्चों एडी का मतलब होता है एनो डोमिनी, यानी चौथी सदी में, in the fourth century AD, चौथी सदी में फहियान ए चाइनीज पिलग्रिम, फहियान जो एक चीनी यात्री थे, पिलग्रिम का मतलब यात्री होता है, चौथी सदी में फहियान जो एक चीनी यात्री थे विजिटेड नालंदा, नालंदा आए थे। एंड सा द स्तूपा, और उस स्तूप को, उस स्मारक को भी देखे थे, constructed at the spot where Sariputra took birth and died, जहाँ पे सारिपुत्र का जन्म हुआ था एंड डाइड, और जहाँ पे उनकी मृत्यु हुई थी उस स्थली पे एक स्तूप, एक स्मारक बनवाया गया था। उस स्मारक को चौथी सदी में चीनी यात्री फहियान जो आए थे ना, देखे थे। But it was not until much later that Nalanda acquired its outstanding position. बच्चों आउटस्टैंडिंग पोजीशन का मतलब होता है उत्कृष्ट स्थान, लेकिन इसके बहुत बाद की ये बात नहीं है जब नालंदा ने उत्कृष्ट स्थान हासिल कर लिया था। In the seventh century AD, बच्चों सातवीं सदी में, in the seventh century AD, सातवीं सदी में, during the reign of Emperor Harshavardhana, बच्चों हर्षवर्धन, सम्राट हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान, रेन का मतलब होता है शासनकाल, इंपेरर हर्षवर्धन के शासन के दौरान Hiuen Tsang came to India. Hiuen Tsang ये भी एक चाइनीज पिलग्रिम थे, भारत आए हुए थे। Nalanda was at the height of its glory. Nalanda बच्चों उस समय अपनी ख्याति के पराकाष्ठा पे था। कब? सातवीं सदी में, जब ह्यांग स्यांग भारत आए हुए थे। Nalanda was at the height of its glory, उस समय नालंदा अपनी ख्याति की आ, मतलब सबसे ऊंचाई पर था। Referring to a Jataka story, ये जो जटका स्टोरी देख रहे हैं ना बच्चों, ये जातक कथाएं हैं, इसमें भगवान बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं सुनाई जाती हैं। तो referring to a Jataka story Hiuen Tsang writes, यानी एक जातक कथाओं का उल्लेख करते हुए, रेफर का मतलब उल्लेख करना या हवाला देना, हवाला देते हुए ह्यांग स्यांग राइट्स, ह्यांग स्यांग लिखते हैं that Nalanda derived its name from Nalanda, the peace of mind. बच्चों ह्यांग स्यांग जातक कथाओं के हवाले से लिखते हैं कि नालंदा का नाम पड़ा नालंदा से, the peace of mind, Nalanda जिसका अर्थ होता है पीस ऑफ माइंड, मानसिक शांति। मतलब ह्यांग स्यांग का कहना है कि नालंदा का अर्थ होता है मानसिक शांति, which Lord Buddha failed to achieve in his previous birth, है ना, पिछले जन्मों में इसी मानसिक शांति को पाने में भगवान बुद्ध भी असफल रहे थे। तो भगवान बुद्ध जिस मानसिक शांति को अपने पूर्व जन्म में पाने में असफल हुए थे, वही मानसिक शांति अर्थ है नालंदा नाम का। बच्चों तो ये Ancient Seat of Learning, शिक्षा का प्राचीन केंद्र नालंदा का ये प्रथम पार्ट है। इसके अगले पार्ट समय समय पर आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने सुझाव भी दें और मेरे साथ जाते जाते बोलें जय हिंद।